कुछ रिष्टे बहुत मीथे होते हैं बस बाते कड़वी होती है बहु कहा मर गई अंदर से आवाज जिन्दा हूं माजी तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई कब से पूजा करके बैठी हूं ला रही हूं माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर क्या मारोगी बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूं सास ने कहा रहने दे अब बना दिया है तो खा लेती हूं सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने बहू मा जी मुझे कपड़े धोने हैं मैं जाती हूँ बहू दरवाजे के पास छिप कर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खतम कर दी बहू मुस्कराई और काम पर लग गई दुपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहू ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल्लाई भूखे मारोगी क्या बहू आई सामने खिचड़ी रखती सास गुस्से से ये क्या है मुझे इसे नहीं खाना है ले जाओ बहू ने कहा आपको डाक्टर ने दिन में खिचड़ी खाने को कहा है खाना तो पड़े गई सास मु बनाते वे हाँ तु मेरी मा बन जा बहू फिर मुस्कराई और चली गई आज इनके घर पूजा थी बहू सुबे चार बजे से उठ गई पहले इस्टनान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साब की पकवान और भोज बनाया सुबे के दस बज गए अब सास भी उठ चुकी थी बहू अब पंडिक जी के साथ भगवान के वस्त तयार कर रही थी आज आफिस की छुट्टी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू ही सास चिलाती बहू ये नहीं है वो नहीं है बहू दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दुपहर के तीन बज गए थे आरती की तैयारी चल रही थी पंडिक जी ने सब को आरती के लिए बुड़ाया और सब के हाथों में थाली दी जैसे ही बहू ने थाली पकड़ी थाली हाथों से गिर पड़ी शायद भोज बनाते वे बहू के हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरे-तरे की बाते करने लगे कैसी बहू है कुछ नहीं आता ये काम भी ठीक से नहीं कर सकती ना जाने कैसी बहू ठाला है एक आर्टी की ठाली भी समाल नहीं सकती उसके पती भी गुस्सा हो गए पर सास चुप रही कुछ नहीं कहा बस यहीं बोलके छोड़ दिया सीख रही है सब सीख जाएगी धीरे-धीरे अब सबको खाना परोसा जाने लगा बहू दोर-दोर के खाना देती सास और कुछ आसपरोस के लोग खाने पर बैठे बहू ने खाना परोशना शुरू किया सबको खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निमाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बात कैसी ये घर संभालोगी आसपरोस वालो को तो जानते ही हो न साहब वो बस पहाना ढूंटते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब सुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहू है ये बगएरा बगएरा दिन का खाना हो चुका था अब बहू बरतन साफ करने नौक्रों के साथ चली गए रात में जगराता का कारक्रम रखा गया था बहू ने भी एक दो गीत गाने के लिए इस देज पर चड़ी सास जोड से चिलाई मेरी नाक मत कटवा देना गाना नहीं आता है तो मत गा वापस आजा बहू मुस्कराई और गाने लगी सबने उसके गाने की तारीव की पर सास मुँ फुलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता है बहू मुस्कराई और चली गी अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के आफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक्स करने लगी उसका पती चिलाता थोड़ा बर्फ लाओ तो सास चिलाती यहाँ डाल नहीं है फिर चिलाता कोल्ड ड्रिंक्स नहीं है पापड ले आओ इधर उधर आखरी में उसके पती की सराब गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर और बोतल तूट गई पती गुस्से में दो जहापर अपनी पत्नी को लगाते हुए कहा जाहिल कहेंगी देख कर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पत्नी रोते वे कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार पुरा मूट खराब कर दिया यहां नहीं बुलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अंपड़ गमार बीबी लारा की है तुने उसे तो महमानों की इज़्जत और काम करना तक नहीं आता है तुमने तो हमारी वेज़िती कर दी अब आस पर उसकी औरतों को और बहाना मिल गया वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुमारी बहु ने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दो छुटकारा पाओ इस गमार से सास उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थपड़ मारा और कहा रिन नालायक तुमने मेरी बहु को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी टांग तोड़ दूगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने घूरते हुए देखा कहा चुप बिलकुप यहां दारूपी ने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पाइटी करनी है कैसे संसकार दिये है तुम्हारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधर आओ चपल से मारूंगे अगर मेरी बहु को किसी ने एक सब्ध भी कहा तो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसलिए मारा की तेरी सराप तूट गई पापी वो बच्ची सुबह चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबह से नास्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सबकी बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के काम में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते समारूंगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस्त चुटे से खिसक गए अब सास बहू के कमरे में गई और बहू का हाथ पकड़ कर बाहा लाई सब के सामने कहने लगी किस ने कहा था अपनी बहू को घर से निकालके दूसरी बहू ले आना तेरा सामने आओ कोई सामने नहीं आया फिस सास ने कहा तुम जानते भी क्या हो इस लड़की के बारे में ये मेरी मा भी है बेटी भी मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डाखती है और बेटी इसलिए कभी-कभी मेरी दिल की भावनाएं समझ जाती है मेरी दिन राज सेवा करती है मेरे हजार ताने सुनती है पर एक सब दिभी की अलत नहीं कहती है ना सामने ना पीट पीछे और तुम कहते हूँ दूसरी बहू ले आओ याद है ना छुटकी की दादी अपनी बहू की करतूत सास ने गुस्ते से पडोस की महिला को कहा अभी पिछले हपते ही तुम्हें मिया बीबी भूखे छोड़ घुमने चले गए थी फिर इसी बहू ने साथ दिने तक तुम्हारे घर पर खाना पानी यहां तक की तुम्हारे पैर दबाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो जाहिल तो तुम सब हो जो कोईले और हीरे में फर्क नहीं जानते अगर आइंदा मेरी बहू के बारे में किसी ने एक लब्ज भी बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा क्योंकि ये मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है बहू सिस्खियां लेते हुए फिर कमरे में चली गई सास ने एक प्लेट उठाई और भोजन परोसा बहू के कमरे में खुद ले गई सास को भोजन लाते देख तो बहू ने कहा अरे माजी आप क्या कर रही हो मैं खुद ले लेती सास ने प्यार से ताना मारते वे कहा डर मत इसमें जहर नहीं है मार नहीं डालूँगी तुझे तुझे नई सास चाहिए होगी पर मुझे अभी भी तू तुझी मेरे घर की बहू चाहिए बहू ने अपनी सास को रोती हुए गले से लगा लिया सास भी रो दी पहली बार और कहा चल खाना खाले फिर मजाग करते हुए कहा फिर मेरे पैर दबाने चले आना और ये ख्याल मन में मत लाना कि सास पैर बोलती है किसी दिन मैं इसका गलत अबा दूँगी क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी दोनों खूब हसने लगती है कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते कड़वी होती है